ये कहानी एक बहुत ही बड़े और खूबसूरत से जंगल की है। इस जंगल में सभी प्रकार के पक्षी रहा करते थे। जंगल में मीनू चिड़िया अपने पति मानो चिड़े के साथ रहती थी। मीनू चिड़िया ने अभी अपने घर में कुछ अंडे दिए हुए होते हैं।
मानो चिड़ी, बस दो अंडे और रह गए हैं, फिर तो मेरे पूरे बारह अंडे जमा हो जाएंगे।
हाँ मीनू चिड़िया, हम इनमें से कुछ अंडों में से अपने बच्चे निकालेंगे और बाकी अंडे बड़े बाजार में जाकर बेच देंगे।
हाँ, वैसे भी मानो चिड़ी, मेरे ये अंडे तो बहुत ही ज्यादा महंगे दामों में जाएंगे, इसीलिए हमें बदले में जो भी दाने मिलेंगे हम उन दानों से अपने बच्चों के लिए ही सारा सामान खरीदेंगे।
हाँ चलो, जैसी तुम्हारी मर्जी मीनू चिड़िया, अब मैं काम पर जा रहा हूँ क्योंकि मुझे देर हो रही है।
फिर अब ऐसा कहकर मानो चिड़ा काम पर चला जाता है। मीनू चिड़िया के बाजू में ही एक Kalu kauwa अपने घर में अपनी पत्नी प्रिया कौवी के साथ रहता था। Kalu kauwa भी मानो चिड़े के साथ ही काम पर जाया करता था, लेकिन Kalu kauwa बहुत ही ज़्यादा आलसी था। वे अपने काम में अपना बिल्कुल भी दिल नहीं लगाया करता था। बस इसी वजह से ही प्रिया कौवी काफ़ी ज़्यादा परेशान रहा करती थी।
अरे कालू, तुम आज भी काम पर नहीं गए हो। तुम्हें तो पता ही है कि मैंने घर में अंडे दिए हुए हैं। अभी तो इतनी मुश्किल से हमारा गुजारा हो जाता है, लेकिन जब ये बच्चे हो जाएंगे तो फिर हमारा गुजारा कैसे होगा? तुम तो काम करते ही नहीं हो।
अरे भाई प्रिया कौवी, तुम बिल्कुल भी फिक्र मत करो, जब तक तो मैं अपना कोई कारोबार कर लूंगा।
कारोबार करने के लिए दाने कहाँ से लाओगे? क्या चोरी करोगे तुम अब?
हाँ प्रिया कौवी, मैं यही सोच रहा हूँ, चोरी कर लेता हूँ और उन दानों से अपना कारोबार कर लेता हूँ।
मैं तो ऐसे ही बोल रही थी और तुम तो सच में चोरी करने के बारे में सोच रहे हो। तुम हमेशा चोरी ही करना, कभी भी मेहनत से कुछ मत करना। अब चाहे चोरी करो या कुछ भी करो, मुझे तो कहीं से भी दाने ला कर दो। अगर तुमने काम नहीं शुरू किया तो मैं खुद काम पर जाना शुरू कर दूंगी और फिर मैं तुम्हें छोड़कर चली जाऊंगी।
फिर अब Kalu kauwa अपने मन ही मन सोच रहा होता है,
क्यों ना मैं जंगल में मीनू चिड़िया से उधार ले लूं और जब मेरा कारोबार चल जाएगा तो मैं उसे सब वापस कर दूंगा।
फिर अब ऐसा सोचकर Kalu kauwa मीनू चिड़िया के पास आ जाता है।
मीनू चिड़िया, मुझे तुमसे एक बहुत ही ज्यादा जरूरी काम है और मुझे पता है तुम उसके लिए मुझे मना भी नहीं करोगी।
हाँ हाँ बोलो भाई कालू कौवे, मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकती हूँ?
तो मीनू चिड़िया, मुझे तुमसे कुछ दाने उधार चाहिए क्योंकि मैं अपना एक नया कारोबार शुरू करने जा रहा हूँ और उसके लिए दाने तो चाहिए ही होते हैं ना।
अरे कालू कौवे, मैं तो बहुत ज्यादा चाहती हूँ कि मैं तुम्हारी मदद करूँ, पर मैं तुम्हारी कोई भी मदद नहीं कर सकती हूँ क्योंकि तुम देखो, मैंने तो खुद अपने घर में अंडे दिए हुए हैं। मैं अपने आधे अंडों को बेचकर उनमें से दाने लूंगी ताकि मैं उन दानों से अपने बच्चों का अच्छे से गुजारा कर सकूं। बस इसी वजह से ही तो मैं अपने अंडे बेच रही हूँ आधे, और तुम्हें तो पता ही है मेरे अंडे कितने कीमती होते हैं।
अच्छा अच्छा, तो फिर कितने अंडे दिए हुए हैं तुमने अपने इस घोंसले में?
कालू कौवे, मेरे तो कल तक पूरे के पूरे बारह अंडे आराम से हो जाएंगे। फिर मैं उनमें से आधे अंडे बेच दूंगी और आधे अंडों से बच्चे निकालूंगी।
फिर अब Kalu kauwa जंगल में आकर एक जगह पर बैठ जाता है और अपने मन ही मन सोचने लगता है।
अगर मैं पूरे ही जंगल में किसी भी पक्षी से ऐसे उधार मांगूंगा तो कोई भी मुझे लगता है मुझे दाने नहीं देगा, इसीलिए अब मुझे कुछ और ही सोचना होगा। और वैसे भी अगर मैं अभी उधार मांग लूं और ऊपर से कारोबार करने के बाद मुझे नुकसान हो जाए तो फिर मैं उधार वापस कहाँ से करूँगा? नहीं भाई नहीं, मैं कुछ और ही सोच रहा हूँ।
फिर अब इतने में कालू कौवे के पास एक चील आकर बैठ जाती है।
अरे भाई कौवे, क्या तुम इसी जंगल में रहते हो?
हाँ हाँ भाई चील, यही तो वो जंगल है जहाँ पर मैं रहता हूँ।
तो फिर तुम मुझे बताओ, इस जंगल में क्या कोई पक्षी अंडे बेचता है? क्योंकि मुझे चिड़िया के बारह अंडे चाहिए और उन बारह अंडों से मुझे एक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी चीज़ बनानी है और मुझे जो भी वो बारह अंडे देगा, इसके बदले में मैं उसको बहुत सारे दाने दूंगी।
चील की ये बात सुनकर Kalu kauwa अपने मन ही मन सोचने लगता है।
वाह भाई वाह, इस चील ने तो क्या बढ़िया आइडिया दिया है मुझे। क्यों ना मैं एक काम करूं, मीनू चिड़िया के सारे अंडे चुराकर इस चील को दे दूं और इससे काफी ज्यादा दाने ले लूं। इस तरह से तो मुझे बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और बिना मेहनत के ही मेरा कारोबार अच्छे से चल जाएगा।
अरे भाई कौवे, अगर तुम किसी पक्षी को जानते हो तो मुझे बता दो, इतना भी क्या सोच रहे हो तुम?
चील, तुम तो बिल्कुल सही जगह पर आई हो। मैं ही इस जंगल में अंडे बेचता हूँ। तुम मुझे बता दो तुम्हें किस जगह पर अंडे चाहिए, मैं वहाँ पर कल तुम्हें पूरे बारह अंडे ला कर दे दूंगा।
ठीक है कालू कौवे, फिर हम कल दोबारा यहीं मिलेंगे सुबह।
फिर अब वे चील उधर से चली जाती है और Kalu kauwa भी अब खुश होकर अपने घर पर आ जाता है।
अरे क्या हुआ भाई कालू, तुम तो बहुत ज्यादा खुश लग रहे हो आज।
हाँ, तुम चाहती थी ना मैं अपना काम करूं, इसीलिए अब तुम देखना मैं कल से ही अपना नया कारोबार शुरू कर दूंगा।
क्यों भाई, कोई खजाना हाथ लग गया है क्या तुम्हारे कालू?
हाँ हाँ भाई प्रिया कौवी, ऐसा ही सोच लो तुम कि मेरे हाथ बहुत ज्यादा कीमती खजाना लगा है। अब बस सुबह मीनू चिड़िया के उठने से पहले ही मैं उसके घर से सारे के सारे अंडे चुरा लूंगा और फिर तो उसके बाद मेरी चांदी ही चांदी होगी।
फिर अब Kalu kauwa और प्रिया कौवी अपने घर में सो जाते हैं। मीनू चिड़िया ने भी अपने घर में और अंडे दिए होते हैं, जिसकी वजह से अब उसके पूरे बारह अंडे हो गए होते हैं। फिर अब अगले दिन सभी पक्षियों के उठने से पहले ही Kalu kauwa मानो चिड़े और मीनू चिड़िया के अंडे चुराने के लिए उनके घर में आ जाता है। अब Kalu kauwa अंडे चुरा कर जा रहा होता है, तभी मानो चिड़े की आंख खुल जाती है और मानो चिड़ा सब देख लेता है। फिर मीनू चिड़िया और मानो चिड़ा अब कालू कौवे का पीछा करते करते उस चील के पास आ जाते हैं और देखते हैं कि Kalu kauwa तो वे सारे अंडे उस चील को बेच रहा होता है।
कालू कौवे, तुम इतने बड़े चोर हो, मुझे तो बिल्कुल भी नहीं पता था।
क्या मतलब ये अंडे चोरी के हैं?
हाँ हाँ भाई, ये मीनू चिड़िया के अंडे हैं और ये Kalu kauwa इसे चुरा कर तुम्हें बेचने के लिए ले आया है।
मुझे ये सब नहीं पता था कि ये चोरी के अंडे हैं, इसीलिए तुम दोनों मुझे माफ़ कर दो।
हाँ हाँ भाई, माफ कर दो भाई, माफ कर दो, मुझे भी माफ कर दो तुम दोनों।
नहीं कालू कौवे, तुम्हें तो बिल्कुल भी माफी नहीं मिलेगी। अब अगर तुम चाहते हो कि हम तुम्हारी इस चोरी के बारे में जंगल के सभी पक्षियों को ना बताएं, तो तुम ये जंगल छोड़कर खुद ही चले जाओ।
बस फिर अब Kalu kauwa डर के मारे वे जंगल छोड़कर चला जाता है और मीनू चिड़िया भी अपने अंडे लेकर वापस अपने घर में आ जाती है। दूसरी तरफ प्रिया कौवी भी अब अपना खुद का काम शुरू कर देती है और खुद अकेले खुशी-खुशी रहने लगती है और इसी तरह से अब सब कुछ ठीक हो जाता है। ये कहानी एक बहुत ही बड़े और खूबसूरत से जंगल की है। इस जंगल में सभी प्रकार के पक्षी रहा करते थे। जंगल में एक Kalu kauwa रहता था। वे Kalu kauwa हमेशा जंगल के सभी पक्षियों को काफ़ी ज़्यादा डरा कर रखता था। जो भी पक्षी उसकी बात नहीं मानता था, Kalu kauwa उस पक्षी का घर से बाहर निकलना भी मुश्किल कर देता था। इसीलिए जंगल का हर पक्षी कालू कौवे से काफ़ी ज़्यादा डरता था। फिर एक दिन जंगल के एक गोदाम में सभी पक्षी एक साथ काम कर रहे होते हैं।
मुझे तो अब गोदाम से बाहर जाने में भी काफ़ी ज़्यादा डर लगने लगा है। जैसे ही गोदाम से बाहर जाओ तो Kalu kauwa रोक लेता है और रोक कर सारे दाने ले लेता है। हाँ, पता नहीं कब तक हमें इस कालू कौवे से ऐसे ही डरते रहना होगा।
मैं तो सोच रही हूँ कि क्यों ना आज हम सब पक्षी एक साथ मिलकर बाहर निकले और उस कालू कौवे का सामना करें।
अगर हम सबको तो पता ही है कि Kalu kauwa तो बहुत ज्यादा जालिम है। अगर उसने हम सभी पक्षियों में से किसी एक पक्षी को नुकसान पहुंचा दिया तो फिर हम क्या करेंगे?
लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि हम सबको एक साथ देखकर Kalu kauwa हमें परेशान ही ना करे।
चलो तो फिर वैसे भी अब हम सबका काम तो खत्म हो ही गया है, चलो चलते हैं एक साथ गोदाम के बाहर।
फिर अब सभी पक्षी एक साथ गोदाम से बाहर निकल जाते हैं। बाहर Kalu kauwa सभी पक्षियों को एक साथ देखकर सोचने लगता है।
आज ये सारे पक्षी एक साथ बाहर आए हैं गोदाम से, इसका मतलब जरूर इन लोगों ने मेरे खिलाफ कोई साजिश करी है। लेकिन अगर मैं आज इनसे डर गया तो ये लोग मुझसे फिर कभी भी नहीं डरेंगे और कभी भी मुझे अपने दाने नहीं देंगे, इसीलिए मुझे आज इनसे डरना नहीं है।
फिर अब Kalu kauwa सभी पक्षियों के सामने आ जाता है और उन्हें रोककर कहने लगता है।
लाओ भाई लाओ, जिसके पास जो कुछ भी है वो सब मुझे दे दो।
कालू कौवे, तुम यहाँ से चले जाओ, आज हम में से कोई भी पक्षी तुम्हें कुछ भी नहीं देने वाला है।
हाँ भाई कालू कौवे, बहुत कर लिया है तुमने हम पर जुल्म, अब हम तुमसे बिल्कुल भी नहीं डरने वाले।
मुझे पता था तुम सब लोग एक साथ बाहर आए हो तो तुम लोग मेरे खिलाफ कोई ना कोई योजना बनाकर आए होगे, इसीलिए मेरे पास भी एक बहुत बढ़िया उपाय है।
फिर अब Kalu kauva चाकू निकालकर Kabootar की गर्दन पर रख देता है।
हाँ भाई, अब बताओ कौन नहीं देगा मुझे अपने दाने। जल्दी जल्दी से सभी पक्षी मुझे अपने अपने दाने दे दो, नहीं तो मैं इस Kabootar का काम खत्म कर दूंगा।
नहीं नहीं कालू कौवे, तुम ऐसा कुछ भी नहीं करना। अरे भाई पक्षियों, आप सबके पास जो कुछ भी है जल्दी जल्दी से इसे दे दो, वरना ये मुझे नहीं छोड़ेगा।
ठीक है कालू कौवे, तुम पहले Kabootar को छोड़ दो, फिर हम सब कुछ दे देंगे तुम्हें।
फिर अब Kalu kauva Kabootar को छोड़ देता है। सभी पक्षी भी कालू कौवे को दाने दे देते हैं। अब सभी पक्षी अपने अपने घर चले जाते हैं। मीनू चिड़िया अपने घर पर आकर देखती है तो आज उसके घर पर तो खाने के लिए अनाज भी नहीं होता है। आज तो इस कालू कौवे के चक्कर में मैं अनाज लाना भी भूल गई हूँ। चलो अभी तो Kalu kauva अपने घर में होगा, मैं अभी जल्दी से बड़े बाजार से जाकर अनाज लेकर आ जाती हूँ अपने लिए। फिर अब मीनू चिड़िया बड़े बाजार की तरफ अनाज लेने के लिए चली जाती है और Kalu kauva भी अब अपने घर में बैठा सोच रहा होता है।
अरे आज तो किसी भी पक्षी के पास भोजन नहीं था, अब मुझे एक काम करना पड़ेगा, किसी पक्षी के घर से ही भोजन लाना होगा।
फिर अब ऐसा सोचकर Kalu kauva मीनू चिड़िया के घर पर आ जाता है। मीनू चिड़िया अपने घर पर भोजन ही कर रही होती है।
लगता है मैं बिल्कुल सही समय पे पहुंचा हूँ तुम्हारे घर पर। लाओ भाई लाओ, अब जल्दी से मुझे भोजन दे दो तुम।
कालू कौवे, मेरे पास तो खुद ये थोड़ा सा ही भोजन है, जो भोजन मैं खुद खा रही हूँ।
अच्छा तो बस अब बहुत खा लिया फिर तुमने सारा भोजन, अब जितना भी भोजन है ये, अब ये सब मैं खाऊंगा।
फिर अब Kalu kauva मीनू चिड़िया का सारा भोजन उठाकर ले जाता है।
अरे अब तो हम लोग अपने घर में भोजन भी सुकून से नहीं कर सकते हैं। काश के कोई जादू हो जाए, कोई परी आ जाए जो इस कालू कौवे को अच्छा सबक सिखाए और इस कालू कौवे से हमें बचा ले, ताकि कालू kauva आगे से कभी हमें परेशान न करे।
फिर अब रात हो जाती है और मीनू चिड़िया भूखी ही अपने घर पर सो जाती है। अब अगले दिन सुबह होते ही जब मीनू चिड़िया अपने काम पर जा रही होती है, तभी वह रास्ते में देखती है कि एक तितली कांटों में फंसी हुई होती है।
लगता है ये तितली कांटों में गिरकर फंस गई है। मैं एक काम करती हूँ, इसकी मदद करके इसे इस कांटे से बाहर निकाल देती हूँ।
फिर अब मीनू चिड़िया जैसे ही उस तितली को कांटों से बाहर निकालती है, वह तितली एक परी बन जाती है। ये देखते ही मीनू चिड़िया काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है।
अरे तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, तुमने मेरी मदद की है। अब इसके बदले में मैं तुम्हारी कोई भी एक इच्छा पूरी कर दूंगी।
फिर अब मीनू चिड़िया बिना कुछ सोचे समझे उस परी को कालू कौवे के बारे में सब कुछ बता देती है और उसे कालू कौवे को सबक सिखाने का कहती है।
अच्छा ठीक है, फिर अब मैं आज शाम में तुम सब पक्षियों के पास आऊंगी, जब वो Kalu kauwa तुम सबको परेशान कर रहा होगा।
फिर अब वह परी वहां से गायब हो जाती है और अब मीनू चिड़िया भी गोदाम में आकर सभी पक्षियों को ये बात बता देती है।
अरे वाह भाई वाह, अब जल्दी से शाम हो जाए और वे परी आकर उस कालू कौवे को अच्छा सबक सिखाए।
कुछ ही देर के बाद शाम हो जाती है, सभी पक्षी एक साथ घर जाने के लिए बाहर निकलते हैं। तभी Kalu kauwa आज भी सभी पक्षियों को रोक लेता है।
मुझे पता था आज भी आप सब पक्षियों ने कोई ना कोई योजना बनाई होगी, लेकिन मैं भी कोई कम थोड़ी हूँ।
फिर अब आज Kalu kauwa मीनू चिड़िया को पकड़ लेता है।
चलो भाई, अब जल्दी जल्दी जो कुछ भी है सब कुछ निकाल दो, वरना मैं इस मीनू चिड़िया के पर काट दूंगा।
फिर अब इतने में वहां पर वे परी आ जाती है और वे अपने जादू से कालू कौवे के पैर तोड़ देती है।
अरे रे, ये क्या हो गया है? अचानक से ये मेरे पैर कैसे टूट गए हैं?
ये तुम्हारे पैर मैंने अपने जादू से गायब किए हैं। अब तुमने बहुत कर लिया परेशान सभी पक्षियों को। आज के बाद तुम कुछ भी नहीं कर पाओगे, ना तुम उड़ पाओगे और ना तुम चल पाओगे। परी जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारी बहुत मदद की है। अब ये Kalu kauwa कभी भी हमें परेशान नहीं कर सकेगा और हम कहीं पर भी आराम से आ जा सकेंगे।
फिर ऐसे ही कालू कौवे को अपने किए की सजा मिल जाती है और अब सभी पक्षी वहां से अपने अपने घर चले जाते हैं।
दोस्तों, ये कहानी एक बहुत ही बड़े से जंगल की है। उस जंगल में एक तोते महाराज का राज्य था। तोते महाराज की एक मुंह बोली बेटी थी जिसका नाम मीनू चिड़िया था। मीनू चिड़िया की बढ़ती उम्र देखकर तोते महाराज को मीनू चिड़िया की शादी करवाने की बहुत ही चिंता रहती थी। तोते महाराज मीनू चिड़िया के लिए कोई अच्छा रिश्ता ढूंढने में लगे रहते थे। तोते महाराज को मीनू चिड़िया की शादी एक चिड़े से करवानी थी। वो एक अच्छे से चिड़े को तलाश कर रहे थे।
मुझे मीनू की शादी की बहुत ही चिंता है, बस जल्दी मुझे कोई अच्छा सा चिड़ा मिल जाए। भले ही वे चिड़ा शक्ल सूरत का अच्छा ना हो, बस वे दिल का साफ होना चाहिए। चलो मैं रोजाना की तरह आज भी मीनू चिड़िया के लिए कोई अच्छे चिड़े की तलाश में जाता हूँ। क्या पता मुझे जंगल में कोई अच्छे दिल का चिड़ा मिल जाए।
फिर तोते महाराज जंगल में किसी अच्छे से चिड़े को तलाश करने के लिए निकल जाते हैं। उस जंगल के बाहर एक खूनख्वार सी चील रहती थी। उस चील को तोते महाराज ने ही अपने जंगल से बाहर निकलवाया था, क्योंकि वे चील सभी पक्षियों के बच्चों को खाया करती थी और सबको बहुत ज्यादा परेशान किया करती थी।
उस तोते ने मेरे साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया है।
उसने मेरे मुंह से मेरा शिकार छीना है। जब तक मैं जंगल में होती थी तब तक मैं सभी पक्षियों का शिकार करती थी, लेकिन अब उस तोते ने मुझे अपने जंगल से बाहर निकाल दिया है। लेकिन मुझे पता है वे तोता अपनी मीनू चिड़िया के रिश्ते के लिए जगह जगह मारा मारा फिरता है। रोजाना की तरह आज भी वे जंगल में मीनू चिड़िया का रिश्ता ढूंढ रहा होगा। मैं उसे जाकर पकड़ लेती हूँ और उससे अपना बदला ले लेती हूँ।
फिर वे खूनख्वार चील आखिरकार तोते महाराज को पकड़ ही लेती है।
अरे चील, छोड़ दो मुझे, जाने दो, वरना मैं अपने सिपाहियों से तुम्हें मरवा दूंगा।
अरे तू मुझे क्या मरवाएगा, अभी तो तेरी जान मेरे हाथ में है, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी।
यही सब कुछ उस जंगल में रहने वाला एक मानव चिड़ा देख लेता है।
अरे ये क्या हो रहा है? इस चील ने तो तोते महाराज को पकड़ लिया है। ये चील तो बहुत ही ज़्यादा गुस्से में लग रही है। लगता है ये तोते महाराज को मार कर ही छोड़ेगी। मैं ऐसा क्या करूं, मुझे तोते महाराज की जान बचानी होगी, वरना तो ये चील तोते महाराज को नहीं छोड़ेगी। मैं एक काम करता हूँ, मैं पथरीले इलाके से एक बड़ा पत्थर उठा कर ले आता हूँ और वे पत्थर इस चील के ऊपर फेंक दूंगा। फिर कुछ देर के लिए ये चील बेहोश हो जाएगी और मैं महाराज की जान बचा लूंगा। फिर
फिर मानो चिड़ा पथरीले इलाके से एक बड़ा सा पत्थर उठाकर ले आता है और उस पत्थर को उस चील के ऊपर फेंक देता है। उस पत्थर के गिरने से वे चील बेहोश हो जाती है और तोते महाराज की जान भी बच जाती है।
अरे मानो चिड़े, तुमने मेरी जान बचाई है, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। अरे महाराज, इसमें शुक्रिया क्या, आप हमारे जंगल के लिए कितना कुछ करते हैं, तो क्या हम आपकी जान नहीं बचा सकते? शुक्रिया तो हमें आपका कहना चाहिए था कि आपने इस चील को जंगल से बाहर निकलवा दिया था, जिसके कारण हम सब पक्षी सुकून की जिंदगी गुजार रहे थे।
तोते महाराज को मानो चिड़े की बातें बहुत ही ज्यादा अच्छी लग रही थी। वे अपने मन ही मन सोच रहे थे,
अरे वाह, ये मानो चिड़ा तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, इसने आज मेरी जान बचाई है और तो और कितनी अच्छी बातें कर रहा है ये। मुझे तो लगता है कि ये दिल का भी बहुत ही ज़्यादा साफ होगा। बस अब मुझे मीनू के लिए यही रिश्ता चाहिए। मैं मीनू की शादी इसी मानो चिड़े से करवाऊंगा। ये मानो चिड़ा बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अरे महाराज, क्या हुआ, किस सोच में पड़ गए हैं आप? अरे कुछ नहीं कुछ नहीं मानो चिड़े, मैं कुछ भी नहीं सोच रहा था। मुझे वैसे तुम बहुत ही ज़्यादा पसंद आए हो, सच में तुम बहुत ही अच्छे पक्षी हो, इसीलिए मैं तुमसे बहुत ज़्यादा खुश हुआ हूँ। वैसे भी मैं मीनू चिड़िया की शादी के लिए किसी चिड़े को ढूंढ रहा था, लेकिन मुझे तुम बहुत ज़्यादा पसंद आए हो, इसीलिए अब मैं मीनू की शादी तुमसे ही करवाऊंगा। तुम बताओ मानो चिड़े, करोगे ना तुम मीनू चिड़िया से शादी?
हाँ हाँ महाराज, जो आपकी आज्ञा, अगर आप कहेंगे तो मैं जरूर शादी करूँगा।
अब तोते महाराज पूरे ही जंगल में मानो चिड़े और मीनू चिड़िया की शादी का ऐलान करवा देते हैं। ये बात उस जंगल में रहने वाले कालू कौवे को भी पता चल जाती है। ये बात सुनकर कालू कौवे को बहुत ही ज्यादा चिंता हो रही थी।
अरे ये क्या हो गया है? तोते महाराज को मीनू चिड़िया के लिए वे मानो चिड़ा पसंद आ गया है। अरे रे, अब क्या होगा? अगर मानो चिड़े की शादी मीनू चिड़िया से हो गई तो कल को वे मानो चिड़ा इस पूरे जंगल का राजा बन जाएगा। और जंगल का महाराज बनने का तो मेरा बचपन का सपना है, वो तो अधूरा ही रह जाएगा। मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, कुछ भी करके मुझे इस शादी को रोकना होगा, क्योंकि मुझे ही अगला महाराज बनना है। मैं अपने शातिर दिमाग में कोई ना कोई उपाय ढूंढता हूँ, जरूर कोई ना कोई उपाय मिल जाएगा मुझे।
फिर वे Kalu kauva यही सब कुछ सोच रहा होता है, तभी उसके दिमाग में एक योजना आती है।
अरे हाँ, मैं एक काम कर सकता हूँ, मैं जाके उस मानो चिड़े को कहता हूँ कि तोते महाराज ने कहा है मानो चिड़े से जाकर कहो कि एक शाही तख्ता लेकर आए जो बाजू वाले जंगल में होगा, क्योंकि मौसम बहुत ही ज्यादा खराब है और बारिश होने वाली है। अगर जंगल में पानी भर गया तो उसी तख्ते पर मीनू चिड़िया और तुम्हारी शादी होगी। हाँ, मैं ऐसा बोलूँगा तो वे मानो चिड़ा जरूर वे तख्त लेने के लिए चला जाएगा और फिर मैं तोते महाराज को कहूँगा कि वे मानो चिड़ा शादी से भाग गया है, वे शादी नहीं करना चाहता है, और फिर मैं मीनू चिड़िया से शादी कर लूँगा। ये उपाय तो बहुत ही अच्छा है, अब मेरी शादी जरूर होगी।
फिर Kalu kauva मानो चिड़े के पास आकर बैठ जाता है।
अरे मानो चिड़े, मैं तोते महाराज का एक बहुत ही जरूरी काम तुम्हारे पास लेकर आया हूँ। तोते महाराज ने कहा है कि मौसम बहुत ही ज्यादा खराब है, इसीलिए बारिश हो सकती है, और अगर बारिश हो गई तो पूरे जंगल में पानी भर जाएगा। तो तुम बाजू वाले जंगल में जाकर लकड़ी का तख्त लेकर आ जाओ, फिर उसी पे तोते महाराज तुम्हारी और मीनू चिड़िया की शादी करवाएंगे।
हाँ कालू कौवे, तुम ठीक कह रहे हो। वैसे मौसम तो सच में बहुत ही ज्यादा खराब चल रहा है, बारिश हो सकती है। मैं जाकर शाही तख्त ले आता हूँ।
फिर मानो चिड़ा वे लकड़ी का शाही तख्त लेने के लिए चला जाता है और अब Kalu kauva तोते महाराज के पास आकर बैठ जाता है।
अरे तोते महाराज, गजब हो गया है, मैं अभी अभी देख कर आ रहा हूँ कि वे मानो चिड़ा भाग गया है। वे मीनू चिड़िया से शादी नहीं करना चाहता है, वे अभी दूसरे जंगल की तरफ चला गया है। अब आपको आज मीनू चिड़िया की शादी तो करवानी ही पड़ेगी, वरना आपकी बहुत ही बदनामी होगी।
हाँ कालू कौवे, तुम ठीक कह रहे हो। उस मानो चिड़े ने तो मुझे बहुत ही बड़ा धोखा दिया है।
अगर आज मीनू चिड़िया की शादी नहीं हुई तो मेरी तो बहुत ज़्यादा बदनामी होगी, पर अब मीनू चिड़िया से कौन शादी करेगा?
अरे महाराज, आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। मैं मीनू चिड़िया से शादी करने के लिए तैयार हूँ।
लेकिन कालू कौवे, तुम तो एक कौवे हो और मीनू चिड़िया एक चिड़िया है, सब लोग बहुत ज़्यादा मज़ाक उड़ाएँगे।
अरे महाराज, पर आपकी बेइज्जती तो नहीं होगी ना? वैसे भी मानो चिड़ा भाग गया है, अगर शादी नहीं करवाई तो आपकी बहुत ज़्यादा बेइज्जती होगी।
फिर तोते महाराज मान जाते हैं और वे कालू कौवे की शादी मीनू चिड़िया से करवाने लगते हैं। तभी अचानक से जंगल में बहुत ही ज़्यादा तेज बारिश शुरू हो जाती है, जिस बारिश के कारण सच में पूरे ही जंगल में बाढ़ आ जाती है। अब तोते महाराज बहुत परेशान होते हैं कि वे मीनू चिड़िया की शादी अब कैसे करवाएँगे। तभी वहाँ पर मानो चिड़ा वे शाही तखत लेकर आ जाता है। मानो चिड़ा कालू कौवे के गले में शादी का हार देखकर सब कुछ समझ जाता है।
अरे महाराज, ये क्या, मैं अगर कुछ देर नहीं आया तो आपने इस कालू कौवे से मीनू चिड़िया की शादी करवा दी। मुझे पता था कि बारिश होने वाली है, इसीलिए मैं ये लकड़ी का शाही तख्त लेने आया था ताकि आप मीनू चिड़िया और मेरी शादी इस तख्त पे करवा सकें। लेकिन आपने तो मीनू चिड़िया की शादी इस कालू कौवे से करवा दी है। अरे नहीं नहीं मानो चिड़े, अभी तक मैंने इस कालू कौवे की शादी मीनू चिड़िया से नहीं करवाई है। इस कालू कौवे ने मुझे झूठ कहा था कि तुम शादी छोड़कर भाग गए हो, इसीलिए मैंने इससे मीनू चिड़िया की शादी करवाना शुरू कर दी थी। लेकिन अब तुम आ गए हो, अब मैं तुमसे ही इसकी शादी करवाऊंगा। कालू कौवे, तुम वापस चले जाओ, वरना मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा दंड दूंगा। अभी तो मैं तुम्हें छोड़ रहा हूँ, आगे से ऐसा कुछ भी मत करना।
फिर उस लकड़ी के तख्त के ऊपर मीनू चिड़िया और मानो चिड़े की शादी हो जाती है। इस कहानी से हमें प्रेरणा मिलती है कि अगर हम किसी और के लिए खड्डा खोदते हैं तो हम उसमें खुद ही गिर जाते हैं।